नमस्ते दोस्तों मेरा नाम अनिल है और आप देख रहे हैं डीप नॉलेज तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा कि लिखने से क्या फाइदा होता है कि कैसे मतलब राइटिंग एक बहुत ही हलपफुल चीज हो सकती आपके लिए अभी कुछ दिन इसके बारे में अंसर देने से पहले और दोनों को ट्राइ करके देखेगा तो मुझे थोड़ा बहुत पता था तो मैंने उसको लिख लिया था और एक जगह मैं आके फस गया कि मैंने देखा मुझे इंफॉर्मेशन पता है कि अपनी वीक्निस को पैचानना है देखना है चैने मैंने दोनों को ट्राइक किया तो मैंने देखा कि मैं दब जब हम द्रिफट ऑटिंग करते हैं तो उसमें ज्यादा दिफ्ट हो जाते कि कि हम या पस पैनिया कॉपी जैसी कोई चीज नहीं है जो मैं याद दिला है कि हम दृट वाचिंग कर रहे हैं और डिफडुर् पड़ोस में तेरे ही थी मतलब खाना खाने जाना था तो उपर मेरे हां मकान मालिक रहते हैं तो उनका बेटा है हर्चत नाम उसका तो हम सोच रहे थे कि जब बुलाने आएगा तभी हम जाएंगे तो नहीं जाएंगे तो जब मैंने इसको क्लासिफाई किया इस ड्रिफ्ट क कि यह ड्रिफ्ट कहां से आ रहा है तो देखा कि इगो से आ रहा था कि वह बुलाने आए तभी हम जाएंगे तो मैंने इसे पकड़ लिया और फिर क्या हुआ बस पांच मिनिट के बाद अचानक सही हम अपने आप अधेले चले खाना खाना खाके आ गए तो वह इगो डिज तो लखनाव जाना पड़ता है बार बार तो मैंने देखा है मैं वहां जाकि ए और सेंटर में बहुत ज्यादा चला जाता हूं लेकिन इस बार मैंने नई चीज की मेरे पास एक छोटी सी नोट बुक है जिसे मैं हमेशा शाथ रखता हूं इसमें मैंने यह चीज लिख दी कि अनिल इस बार ध्यान लखना कि जाते हो लखना हूं तो कोशिश करना कि जल्दी सो जाना और कम खाना खाना जो जो चीजों से मझे लगता है कि और सेंटर को खुराक मिल जाती है तो मैंने बस इसमें लिख दिया और पता नहीं क्या हुआ कि उसके वज़े से मैं इस बार हम लगो नहीं चीज स्टार्ट कर रहें आप लोगों के लिए फिजिकल सेशन्स करेंगे जो लाइव सेशण्स होगी जिसमें आप मुझसे परस्लिय मिल सकते हैं और डीप नॉलज़ का जो पहला लाइव सेशन हो रहा है जिसमें कि अलाइव मतलब आप मुझे फिजिकली तो हम लोग दिली, बॉम्बे और उन सभी शेहरों में जाना पसंद करेंगे, जाएंगे जहां पर हमको फिजिकली लोग मिलना चाहते हैं. अच्छा, मैं बहुत बड़े-बड़े सेशन्स नहीं करना चाहता, जिसमें कि भेर सारे लोग हों, सो, पान सो पब्लिक आए और नीचे बैठे हों, मैं वहां स्टेज पर बैठा हूँ और हम सब लोग कम्मिनिकेट ने कर सके हूँ, उससे बेटर है कि हम लोग यूट्यूब के जरी बात करें, यह मुझे ज़्यादा सही लगता है. तो यह जो सेशन्स होंगे, यह बहुत ही लिमिटेड लोग के साथ परसनल डायलॉग्स होगा है, कृष्णमूर्थी करते थे, चार लोग के साथ, पांच लोग के साथ, दस लोग के साथ, पंदर लोग के साथ, बहुत बड़ा ग्रूप नहीं होता था, मैक्सिमम पंदरा या बीस लोग का एक चोटा सा ग्रूप होता था, वो एक ड्रॉइंग रूम में या एक डाइनिंग टेबल पे बैट करके, सब कृष्णमूर्थी, मुसलिक कृष्णमूर्थी बात करते थे, किसी थौट को लेकर के बहुत गहरे उसमें जाने की कुशिश करते थे, तो इसी तरह से हम लोग के डायलॉग सेशन्स रखने वाले हैं, दिल्ली में हम लोग का पहला सेशन होगा, 21st को सुबह 11 बजे से लेकर 12 बजे तक, और 21st को सेकंड सेशन होगा रात को, शाम को, मतलब 6 से 7, और उसके बाद 22 तरह को, 22 मई को, वही सुबह 11 से 12, और शाम को 6 से 7, टाइम में हो सकता है, थोड़ा बहुत आगे पिछे, आप जब पहुंचेंगे तो देख लिया जाएगा, बट ये सेशन होगा, इंटिमेटली और लोग के लिए जो personally मेरे साथ connect होकर के, जनोगा बहुत long term में सीठना चाहते हैं, मैंने बहुत बार कहा है, कि मुझे ऐसे लोग चाहिए, जो जनोगा को अपने life में डालना चाहते हैं, उसके बाद उसको दुनिया में spread करना चाहते हैं, तो हम लोग इसको start करें, पहली बार इसमें हमारे spiritual topics होंगे, आपके personal अगर कोई questions हैं, तो उसको लेकर के हम लोग discussion करेंगे, और अगर कोई और भी, आपकी spiritual problem से हट करके, कोई और problem है, तो आप अलग से मेरे साथ appointment लेकर के, मुझसे वहां मिल सकते हैं, तो हमने इसी session के लिए, हमने कोई hall book नहीं किया है, एक proper घर book किया है, हमने website पे जाकर के वहां पर दिली में, एक घर book किया है, जहां पर मैं आपके साथ रहूँगा, वहां दो दिन के लिए रहूँगा, तो आप मुझसे मिल सकते हैं, इसकी opportunity आपको है, दिली में अगर आप रहते हैं, तो आस-पास में कहीं रहते हैं, तो आप आ सकते हैं, लॉजिंग रहने का वहां पर, हम लोग आपके लिए facility भी दे पाएंगे, बिकाज अभी हम उतना बड़ा level पर काम नहीं कर रहे हैं, हो सकता है, फीचर में हम लोग residential programs भी करें, लिकिन फीचर में होगा, हम लोग बड़े-बड़े करेंगे course, जिसमें live sessions करेंगे, और सुबह से लेकर, शाम तक का meditation रोड़ाम करेंगे ने, फीचर में, इसमें आपके वल एक घंटे के लिए, सुबह और एक घंटे के लिए, शाम को मुझसे मिल सकते हैं, तो इस मौके को use करिए, मुझे वहाँ पर physically मुझसे मिलिए, मुझसे contact करिए, तो मैं wait कर रहा हूँ, आप सबसे मिलने के लिए, मैं बहुत excited हूँ अपने, और और अलड़ी काफी लोगों ने enroll कर लिया है, तो मैं चाहूँगा कि आप भी, बहुत limited लोग रहेंगे, इसलिए फटाफिर्स में अपनी seat को book कर लिजे, thank you so much. दोस्तों, जनुगा basic course वो तरीका है, जिसके जरीए आप जनुगा पूरी तरह से समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं, completely, और इसको जॉइन करने के लिए आप इस नंबर पे WhatsApp करिए, तो आपको पूरी information मिल जाएगी, इसके अलावा Dr. P.J. सहर की चार books हैं, एक जनुगा, और इसके अलावा तीन किताबे और हैं, Conquest of Suffering, Eastern Wisdom, Western Thought, और Last Happiness and Immortality, ये चारों books आपको हमारे center से मिल सकती हैं, वीडियो में, आप उसको Prime के जरीए देख सकते हैं, उसके लिए आप WhatsApp अगर करेंगे, तो आप पूरी information मिल जाएगी, और personally अगर आप मुझसे connect करना चाहते हैं, आप मुझसे help रेना चाहते हैं जनुगा समझने में, तो आप जनुगा basic course जरूर जॉइंट कर लीजिए, तो मैं दिल्ली आ रहा हूँ, April खतम हो जाए, तो मई के महिने में, अगले महिने करीब शायद 21-22 को mostly, हम लोग प्लान कर रहे हैं कि दिल्ली में रहेंगे हम लोग, तो एक meeting आप लोग के साथ हम लोग की हो सकते हैं, जो भी हमारे friends दिल्ली में हैं, या जो भी दिल्ली में पहुँच सकते हैं, exact location आपको भी मिल जाएगा, WhatsApp में आप connect करके पूछ सकते हैं कि कौन सी जगह मिलना है, और इसके लिए आपको एक registration का process करवाना पड़ेगा, because limited लोग ही आ सकते हैं, तो वो आप जल्दी से जल्दी registration करा लिजे, तापकि आप हम से मिल सकें, 21 और 22 को दिल्ली में हम लोग मिलेंगे, Thank you.